जिन्होंने अपने यतनों से पूरे भारत में सीनियन सिटीजल क्लब की ओर से जम्मुत उधम्पुर प्रांट के सभी साहितका और हमारी सरस्ता के सदर से यहां एकत्र हुए हैं इस महांगी विट्व को अपने सद्धा सुमन आर्पिट करने के लिए तो मैं आप सब से रुरूद करूँगा कि क्रप्या यहां पंक्ति वद्व हो जाएं और एक एक करके अपने सुद्धा सुमन आगित करके मंच के पीछे आकर खड़े हुए बढ़े हुए हुए है लिए हुए हुए है लिए है में महांदीप सिंग जम्वाल प्रेजडेंट सिंग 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 कलाब उदंपुर आज का यह जो यहां पे शोक सबा रखी गई थी यह बेसिकली कि जैसे हमारे कलाब के चेर्ण में डाक्टर ओदर्श जी ने इस पे रोशने डाली है कि डोगरी और हिंदी के एक महान कलाकार जो जिनके एक बहुत बड़ी कंट्रिबिशन डोगरी साहिते में थी पद्मा सचदेब जी जिनका जनम 17 एपरिल 1940 को परमंडल में हुआ था वो कल जो है इस संसार को छोड़ कर हमारे बीच से चली गए उनी को उनी को शरदा सुमन अर्पित करने के लिए हमने यहां के जो साहिते जगत से उद्मपूर से जुड़े हुए महान हस्ती हैं जिनमे हमारे पदम शिरी शिब निर्मोही जी साहिते कैडमी अबाडी शरी प्रकाश प्रेमी जी महान कलाकर डॉक्टर आदर्श जी जो के हमारे कलब के चेर्मेन भी हैं इसी तरह हमारे लेखक जगदीब धूबे जी और साहिते से जुड़े हुए तमाम जितनी भी उद्मपूर से भिभूती हैं सबसे एक जाइंट कंसेंसिस के बाद आज हमने यहां पे पद्मा सचदीब जी की याद में ये एक शोकसभा रखी हुई थी यहां तक पद्मा सचदीब जी की बात करें तो यहां यह कहना बड़ा जरूरी होगा कि शायद हमारे जम्मaría कुषमीर की हिस्टी की में बात कर सकता हूँ कि वह पहली साहिते अकडिमी अवलड बेनर थी जिनों ब्यांत कती साल की उमर में आपने जो एक गीत माला थी मेरे गीत नाम की जो उनकी पहली पुस्तिग थी वो उसके उनको साहिते अकैडमी अवार्ड जो है 1971 में मिला मुझे याद है कि उस किताब का उनने 1969 में ये किताब लिखी थी तो उसका पढ़ने के बाद हमारे हिंदी के एक बड़े जो है कभी गनु है राम धारी दिनकर जी उनका ये टिपनी थी उस किताब पे कि पदमा साचदेब जी की किताब को पढ़ने के बाद मुझे ऐसा महसूस हो रहा है कि मैं अपनी लेखनी को जो है फैंक दूँ क्योंकि पदमा साचदेब जी ही के जो शब्दों में जो जो सही लिखी गई है यही शायरी का मतलब है उनका सफर सिर्फ खाली साहिते अकैडमी एवार्ड में ही खतम नहीं हुआ बलके उन्हें 2001 में पदमशिरी से नवादा गया और उनके क्रेडरिक में अगर हम देखे तो शायद ही साहिते से जुड़ा हुआ कोई एक पुरुसकार है जो उनकी जोली में जिससे वो समानित ना हुई हूँ प्लप उनकी जो लिट्रीरी वर्क के अलाबा गर हम देखे तो हिंदी फिल्मों में भी उनकी तीन-चार फिल्मों में गाने लिखे थे और एक बड़ी महशूर फिल्म जो प्रेम परबत थी जिसकी शूटिंग हमारे उदुमपूर में कोद में हुई थी तो उसका एक बड़ा महशूर गाना था वो भी पदमा सच्देब जी का लिखा हुआ था तो वो तकरीबन हर लोगों के होंटों पे जो है वो थिरकता रहता है वहीं पे अगर हम बात करें तो फिल्मी गीत के अलाबा डोगरी में उनके लिखे हुए जो गाने थे जैसे आम हम आई दिन जो है तकरीबन हजारों क्रोडों लोग उसके जो उनके होंटों पे हैं जैसे पला सपाईया डोगरिया और निके फंगडू उच्छी उडान ये ऐसे महान गाने उन्हें लिखे थे जिनके जो है हमारी जो गाय का महान गाय का लता मंगेशकर जी ने उनके ये गाने गाए तो उनके जाने से एक जो डोगरी के साहिते में हम ये समयते हैं कि जो एक दूती मेरे साथ खड़ी हैं तो मैं आपने शब्दों को यही पर भी राम देता हूं मैं प्रकाश्ट प्रेमी आज परमा जी दे इस संसाथ नहीं रोना पर इन्ना दुख मैसूस करा करना है और ये दुख मेरा के नहीं सारे दे सारे डुग्रदा के नहीं पार्दवर्ष सारे लेख के ना दुख है वह इसमत चुक्दाईयों है चित्रा मुद्गरों है वेद्राइयों यह दूए साहित्यकार उन्ता सारे सांचा दुख है मैं काल सद्नाजिलियां जरीने सुना करता है अखेंच अत्नु आईए इतने क्योंके साड़ी उदंपोर दियो दो त्री इतने मकान थे पदमाजीदा जीवन बड़ा संघर्ष्ट पूर जीवन डेदा है थारा उन्ने साल दी उमर चेगा है चोटी उमर चेगा हुआ और उदे बाद उनेगी अंतनिय दी टीवी यह इंग शिर्णगर इलाज किता एक बारिया सिर्णगर दा आवाते है उभी उत् प्रणगर मेरा प्योका है ते तो ओप्योका के एक है के डक्टर आफ लूह जीने उनका इलाज किता दा और रिष्टा हुआ बेटी दा टे बाप नबढ़िये दा उने अपनी कताब एक बेश्मार किता लिखियां अपनी एक इक निनती कताब है जरी आत्म का था है चित चे कि अपना सारा जीवन जड़ा है व्यक्त कि तदावर इनी खुबशूर्ती करना है ते दुगर्दा कोई भी कोणना नहीं शुड़ा था दुगर्दे कल्चरता कोई अंग नहीं शुड़ा था जिसमेल आस बार जंदे हैं साउस्ट गे नार्थिस्ट गुदेभी गे पुछन पूरा पारत बरस्ति दे लेकर जड़े हैं वो जानते हैं खड़ंग पूरी डोगराला सबा खड़ंग गड़ाके अज वो गड़ाके सड़च नहीं रहे है अज असी इस चला जला दुख है कि एक महान सा हित्यकार इस दुनिया चा चलिया और उस दित्वां कदे भी केई स पूरी नहीं योग ऐसा मेरा मनना है और उन्हें सिर्फ पद्य के नहीं लिखिया पलके नावल लिखे जिंदगी नामें लिखे कहानियां लिखियां तो यह बहु मुखी प्रतिबाला कलाकार कुसे भी पाशादा जाना उस पाशादा बड़ा नुक्सान होंदा अब नहीं पद्मा जी अपने प्यार प्रोच इस रद्धान जली दिनना कि मेरे गण्याते उन्दाए करिश्टा जिड़ा हो इंगा प्राहे आला रिष्टा परेड़े आला रिष्टा हा तुम्हीं जड़ा दोख है उसी में व्यक्तिनी कर सकदा इन्हें शब्द्य करनें कर पनें अज उन्दे देहा सान दी उपपर जोग सवा ओई है उदे करने अम्मी अपने अथ्रू नहीं रोकी सकिया मिगी बड़ा दुख होया और असे सारें की बड़ा दुख होया पदमा साज़ देव दी जडी एक प्रतिशमी ही उस सिर्फ डुगर पर देशता कि सीमत नहीं आही पदमा साज़ देव दुगर दियां ओ महान लेख का हियां जिने रूस देच डोगरी दी गाल किती और रूस थमा एक बड़ा बड़ा जिसला है के मैतरी पुर्श का रहा ओ लेहा आई हैं ओ अमरीका गेहां फ्रांस गेहां जर्मनी गेहां इंग्लैंड गेहां जिती इते ओनाथ कितीयां उठ्छे उन्हें साड़े डोगरेंदे व्यक्तितव गी डोगरेंदे महानता गी डोगरेंदे गौरव गी उन्हें बढ़ाया दस्य। और साड़ी जरी जातिये को ने है ont primera की आई है उन्हें लोग 파्छ ऑनाए के साड़ा जर्यड़ा है वबड़े दाज केंगी जिसला सनाय इधे करने के वाग के साड़ा सेर जड़ा हा वो बड़े गरब करने परोच चीनता है पत्मा साज देव जी दे ननियाल जड़े है वो उदूंपूर है उन्दे माम्मा जड़े है वो तीचरे अंग सलाय प्रोत और सब्जमंडी रूंदे है और वो जिसला असर जड़ा है मेरी पने इत गया है और आज मेरी पने इजड़ी है एक बड़ी बड़ी गायिका है पत्मा साज देव उन्दे शिफ्ती अगर वो बंबेई रहिया ति उन्हें बंबेई दे महान कलाकार है चाहे लटामुगेश्वरी है मेहंदर कपूरे उन्दे को ला डो अबरी पाशा दी मदोता मिठा सरस्ता सरलता जड़ी ही ना ओबरी आए आज सारा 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 डोगो जीडा साहिते की शेतर जड़ा है ओ यहां ख्यत भी ख्यता है तो अती दुखी है आज उससे दुखी मान करने उन्हेंगी बाव इन्दी श्रदा अर्पित करने हैं में सिन अर्पित करने हैं